पॉइंट वन सेवन पाइट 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 यह की प्रॉबिलिटी जी सरी जी सरी मेरा है पॉइंट के बासर कितने निंबर लिखना सरी होता है यार आप इस केस में जैसे है ना चार लिख दें ठीक है पॉइंट वन सेवन एट फाइब तो यह ठीक रहेगा नंबर देखें वैसे एक स्टेंडर्ड तरीका यह है कि अगर तीर हो चार भी लिख सकते हैं पांच ने असूल बनाया हुए तीन लिखने का तो तीन फिक्स टिक रहें यह बन जाएगा जिरो पॉइंट वन सेवन नाइन हो जाएगा फाइव जब हटेगा तो यह नाइन हो जाएगा राउंड आफ होके या फाइव भी लिख सकते हैं तो तीन स्टेंडर्ड होता है वैसे ती सब्सक्राइब लिख सकते हैं अगर नंबर के पर भी डिपेंड करता है कि किस तरह का नंबर लेकल क्या है तो लेकिन तीन से कम ना लिखें और दूसरा यह के अगर राउंड आफ करना है तो राउंड आफ कर देंड जैसे फाइव ड़ेगा तो बॉन सेवन नाई हो जाएगा जीरव पॉइन साथ व Aah या वाई या पएव से बड़ा आ रहा तो पर या एद वन सेवन इ !! ए Sag फैव जाश do geben तो यह पाई चार जीर वह है वह आठाव स्वाल है in Bangkok 48% of teenagers own skateboard and 39% of teenagers have bicycle and a skateboard what is the probability that teenagers have bicycle also have scared what is the probability that teenagers who has a bicycle also has a skateboard it back up 48% of all the data blindness data to see that करेना है अच्छा बैंककोक बगरा लिखने की जुद्धनी के टीनेजर्स teenagers have skateboarder क्या दिखा हुए है अच्छा अगली बात क्या लिखी हुई है परसंटेन में सर लिखा होगा तो हम उसे मेशा अंडर से डिवाइड कर देगे जी जी तो प्रॉबबिलिटी बना दे अच्छा आगे क्या कहते हैं परसंट अफ और टीनेजर्स हैव आ बाइसिकल एड़ स्केट बोट एक मिनट यार एक बात क्या सकतो जी जी अभी यह टॉपिक ना ना जी तो आम ने सर मतलब इन दो मिनों में एक टॉपिक आइट तो स्किप्ट की यह बाकिसारे हमने आठ टॉपिक मतलब पड़ी हैं आप वह देख लूए साब मैंने वी किया नहीं इसका क्या कितने पुड़ें किपने नहीं पड़ें जो जैसे कहते हैं मैं कर आता तो गया हूँ था यह से कल है स्टेटिस्टिक्स का जो मैंने खुद से किया वह पास अपनी आम ने किया ना वहाव मेरे है थर्टीनाइन परसेंट अफ और दिनेजर्स हैव आ बाइसेकल एंड आ स्केट बॉर्ड ठीकल एंड आ स्केट बॉर्ड तो पीन एजर्स है वाइसेकल एंड स्केट बॉर्ड स्कुइट बॉर्ड इस एक्वल टू एंटर्सेक्शन भी ठीक है प्रॉब्लिटी ओफ एंटर्सेक्शन भी किसके बराबर है टीनाइन परसेंट पॉइंट थ्रीनाइं यह डेटा बनाना जाना बड़ा जरूरी एक से पुछ सवाल समझ में आता है कि कर्क है क्या अब आगे आप से क्या पूछा है कि वोट इस अप्रॉब्लिटी देट टीनेजर हूँ है अब बाइसिकल जैनि एक चीज़ स्केट बॉर्ड यह कंडिशनल प्रॉब्लिटी का केस है क्या लिखा आपने सरका क्या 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 स्केट बॉर्ड गिवन दैट ही एदा बाइसिकल यह अपने मालूम करनी है कंडिशनल प्रॉब्लिटी होती है कि उस पे कंडिशन लगी हुई होती है और आपने प्रॉब्लिटी निकालने होती है यह जो मैंने ड bicycle मतलब यह कि teenager के पास bicycle है इस में कोई शक नहीं also has a skateboard आपने probability निकाल ली है skateboard है उसके पास के नहीं या निया बाइसकल उसके पास है skateboard है के नहीं यह ज़से ले प्रावेबिलिटी गाल ना चीणेजर हुए पाईसे कल यह नि condition लगी हुई एसके उपर के bicycle उसके पास है slash b आप लिखे देंगे जब condition लगी होती है तो हम इस तरह लिखते है slash b ठीक है आप इसका एक formula होता है conditional probability का formula होता है एक मिनट रुके हैं या जड़ा एक मिनट conditional probability का फर्मूला देख तो मैं जड़ा किताब से जड़ी सर्थ यह जड़ा है यह इन्टेसेक्शन भी मुल्टिप्लाइड बाई बी यह इसके बराबर होता है ठीक है यह जड़ा आपका जो प्रॉबबिलिटी आपको समझाने की जरता आपका हैंग हो गई यह तस्वीर आप हैं भी अच्छा प्रॉबबिलिटी आपके लिए नई चीज़ है यह सुन लें सीख लें तो इसके बगार आपको गुजारा नहीं चलेगा यह आपको समझ में कुछ आप अगर कंडिशनल होगी तो सर बीज में स्लैश डाल दें कंडिशन कोई दी होगी अच्छा देखें कंडिशनल प्रॉ और प्रॉबबिलिटी ऑफ एज़ है पॉइंट फॉर एट है फॉर्मल तरीके से कर दिया फिर अगली बात उसने की कि मैंने खुछ से लगाई कि टीनेजर्स है बाइसेकल इस इक्वल टू बी यह बात ना मैंने खुद लगाई है यह सवाल में रिक्वी नहीं थी इसकी प बताता हूं पहले मैं इस खाते को तो पूरा सीधा करू ना जो कंडिशनल प्रॉबबिलिटी वाला है यह है कि सर कंडिशनल कंडिशन जब लगेगी सर ठीक यह उस लड़के के पास बाइस है आपने मालूम करना है स्केल बोर्ड भी उसके पास है या नहीं है हां यह मालू चीज फर्दर जो होती है ना अब यह कंडिशनल फॉर प्रॉबिलिटी का एक और फॉर्मूला होता है बी के वने प्रॉबिलिटी ए अफ ए अच्छी कंडिशनल का फॉर्मूला सर आपने प्याइब पी ए एन बी ब्रैकेट नीचे पी बी यह ना यह कंडिशनल का मतलब यह फॉर्मूला है यह जो है ना क्या कहते हैं क्या कहते हैं यह नहीं लगेगा आपका प्रॉबिलिटी ओफ बी जो है भी गिवन ए भी गिवन ए आपके पास है नहीं यह एक इस सवाल में डेटा भी पूरी नहीं दी हुए आपको यार एक मिनुट के जाए देखें यह जो यह जो यह प्रॉबिलिटी ओफ ए गिवन बी इसके बराबर है प्राबिलिटी ओफ एंटर सेक्शन बी डिवाइड ब बी तो क्या कहते हैं इन्होंने आपको जह है प्रॉबिलिटी ओफ एंटर सेक्शन बी बताई हुई है वह पॉइंट थ्री नाइन है प्रॉबिलिटी ओफ बी नहीं दी हुई पॉइंट थ्री नैन क्या दी हुई है सब्जी यह प्रॉबिलिटी ओफ एंटर सेक्शन भी है यानि इसके पास स्केटबॉर्ड भी है और इसके पास वो भी है एक मुण मैं सवाल दुबारा से पढ़ लू ना यह नहों कि मेरे पास मैं इसको दूसरे तरीके से देख रहा नहीं कि प्रॉबिलिटी ऑफ स्केटबॉर्ड निकाल नी है इस बाइसिकल आपको कहिए कि जो उस तीनेजर जो आपका है ना कहते है जिसके पास स्केटबॉर्ड है वो उसको आप एक कह रहे है और प्रॉबिलिटी ऑफ एप पॉइंट फॉर इट है दूसरी बात जैस ने कहा है जी कि टीनेजर जिसके पास बाइसेकल भी है स्केटबॉर्ड भी है वो आपके पास जैना पॉइंट थ्री नाइन है उसकी प्रॉबिलिटी वह एंटर्सेक्शन बी हो गया अगली बात यह कह रहा है वाट इस अप्रॉबिलिटी ऑफ इसका मतल या प्रॉबिलिटी ऑफ स्केटबॉर्ड गिवन एट ही है बाइसेकल अब यह सवाल आप सब्सक्राइब यह सवाल आपको समय नहीं आ रहा है तो मुझे समझ में आ रहा है मैं एक चीज़ में सिर्फ यह कह रहा हूं कि यह जो है ना यह सवाल है टेड़ा आपका और यह व स्केटमेंट अंग्रेजी की समझे बाथ है अगर वो कह रहा है कि इसके पास केट बोड़ हेढ़ है इस बाइस कन दैवन यह सब्सक्राइब करब सक्करब gracious कि यह तए तो B गियोजएगी हिसी के जो a α मी लिखा बी गेवन ए यह पूछ है कि प्रॉबबिलिटी ऑफ हेविंग बाइसिकल गिवन दैट ही है स्केट बॉर्ड आपने किस की जगह आपने लिखा वे एक कहां पर यह इदर यह ब्रैकेट के अंदर एक किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है किसके बाइस के बोड है यह मैंने खुद ही एक एक का कॉंसेप्ट मैं मैंने खुद से डाला है बीच में मतलब मैंने नहीं है और बी वाइस है तो वह इवेंट है भी दोनों हैं एंट्रेसेक्शन भी पॉइंट थरी नाइन इसकी प्रॉबबिलिटी है आप वह यह कह पूछ रहा है आप से सवाल को इस पॉइंट थरी ने कैसी है को साना यह सवाल में गिवन एन पॉइंट थरी नैंगे स्केट बोर्ट भी बैसिकल दोनों है इसके पास अच्छा आप जो हैना सवाल पॉइंट रिन नहीं उसने सवाल पॉइंट रिन वाट इस प्रॉबबिलिटी टीनेजर हूँ है जो है इसके अर्षिट्मेंट दी आउल्सो की वज़ेसे यह स्टेट्मेंट आपकी यह लगती है जैसे वह पूछ रहा है पी ए गिवन बी लेकिन जिस तकी कि इन्हों डीटा दी है उससे यह समझ में आता है कि वह वे बी गिवन ए हमसे पूछ रहा है वी गिवन ए अगर आपके इससे तो यह सॉल्व हो जाएगा आपका यह जाएगा प्रॉबिलिटी और नीचे आपके पास जो प्रॉबिलिटी ऑफ ए है वह आपको पॉइंट फॉर एट दिए हुए पॉइंट फॉर इट आ जाएगा इसको डिवाइड करें इससे आपका क्या अंसर निकल के आता है कि हाँ यह एना इंटर्सेक्शन ईंटर्सेक्शन भी ए तो आपने एक वैली उपर लिखी यह कि ए कि गादभी नीची ना प्रॉबिलिटी ऑफ ए नीचे पॉइंट फॉर इट पर तो सब्वही नहीं जीडो पॉइंट फ्री नाइन वह एंट्रसेक्शन बीए यह आंसर जिए यह पॉइंट एट वान्टी फाइज गफ यह इसका आता है फ्राबिटी ओव वैविंग बाइसिकल गिवन यह स्केट बॉर्ड जैसाथ लिक भी दें बेशेख प्राबिविलिटी ओव वैविंग बाइसिकल गिवन that he has skateboard probability having bicycle given that he has skateboard having bicycle by second he is having skateboard given that he has skateboard slash کے بعد لکھا ہوتا ہے نا جس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ چیز ہے اور آپ نکال رہے بائسیکل ہونے کی probability ہم سے جو آپ کے سوال کی جو اگر آپ اس کو سوال کو غور کریں نا اس میں وہ آپ سے کہہ رہا ہے what is the probability teenager who has a bicycle سے صاف الفاظ میں پتہ چل رہا ہے teenager who has a bicycle also has a skateboard لیکن جو یہ پوچھا اس نے ہے نا سوال والے نے سوال اس نے جانب بہت صحیح طریقے سے نہیں کیا ہوا اس کو لکھا جو statement ہے نا میرے حساب سے سوال ڈیٹا بھی ٹھیک نہیں دی ہوئی اس نے آپ کو جو دیا نا اس نے آپ کو دیا ہے probability of a دیا ہے اگر یہ probability of b probability of b ہم نکالتے پھر اس کے بعد اس میں a وہ کرتے تو پھر ہم یہ اس پر لگنا چاہیے تھا لیکن اب اس کا جو سوال ہے نا اس کو ہم نے اس سے جو سمجھے نا بات وہ یہ یہ ہے کہ وہ پوچھنا یہ چاہ رہا ہے ہم سے سوال اس نے صحیح بنائے لیا ہے صلو وہ پوچھنا ہم سے یہ چاہ رہا ہے کہ probability آپ نے نکال لی ہے bicycle ہونے کی given that he has a skateboard ٹھیک ہے آپ نے نکال لی ہے کہ اس بند آپ نے ایک بچے کو ٹینیجر کو پک کیا ٹھیک ہے آپ کو ایک چیز پہلے سے پتا ہے کہ اس کے پاس skateboard ہے ٹھیک ہے آپ یہ اس کے کتنے percent chances ہوں گے کہ اس کے پاس جو ہے وہ bicycle بھی ہے یہ آپ معلوم کر رہے ہیں بیسکل بھی یہاں پہ نہیں سر اس بچے کے بعد سر bicycle تو ہے نا ہم نے یہ معلوم کرنا ہے skateboard ہے یا نہیں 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 اس کے پاس جو ہے نا skateboard ہے اور آپ نے bicycle ہے کہ نہیں یہ معلوم کرنا ہے اس میں سر اس نے question تو اس طرح کا کیا ہے کہ اس کے پاس bicycle ہے skateboard معلوم کرنا ہے what is the probability that a teenager who has a bicycle also has a skateboard اگر یہ جو سوال اس طرح کس نے کیا ہوئے نا تو پھر اس کے ساتھ problem یہ ہے کہ اس کے لیے نا آپ کو probability of B کی ضرورت ہے probability of B آپ کے پاس ہے ہی نہیں سوال میں آپ کے پاس probability of B سر بائیس ایک ہے ہاں probability of 408 نہیں ہے سر 48% وہ probability of A ہے سر probability probability of A سر مطلب پہلی probability جو ہے نا of skateboard what given is the point for it اچھا وہ 0.9 سر کی probability probability is 0.9 نہیں 0.39 ہے کہ اس کے بعد skateboard بھی ہے bicycle بھی ہے اچھا اچھا اور پہلی بائی سیکل کیا بیسکل کیا پہلی باری سکیٹ بورٹ کی ہے پہلی باری سکیٹ بورٹ کی ہے پہلی باری سکیٹ بورٹ کی ہاں ایک منٹ رکھیں یار ذرا جو سوال میری سمجھ میں ہے جی سر آپ کیا کہہ رہے جو سوال ان کا میری سمجھ میں آیا ہے نا وہ یہ پوچھے یہ ہم سے پوچھا ہے جی probability of having bicycle given that he has skateboard وہ میں نے نکال دی ہے یہاں پہ اب اگر probability of having a skateboard given that he has bicycle وہ اگر آپ نے نکالنا ہے نا وہ اس طریقے سے نکلتا ہے ٹھیک ہے اس کے اندر فاربولے کے اندر لگے گا آپ کا یہ probability of BL نظر آ رہا ہے نا اوپر پونے پہ اب یہ آپ کے پاس نہیں ہے ایک منٹ سر ایک منٹ سر آپ پہلے آپ پہلے سمجھے تھے نا کہ انہوں نے ہمیں بائے سیکل کی probability دی بھی ہے zero point four eight ٹھیک ہے نہیں نہیں میں یہ نہیں سمجھا تھا point four eight تو میں نے لکھ دیا نا point eight skateboard کی probability ہے میں یہ سمجھا تھا جو given that he has bicycle ہم نے probability of skateboard نکال لی ہے bicycle given کی یہ میں تھی بات پہلے ٹھیک ہے آپ سمجھے تھے bicycle ہمارے پاس ہے skateboard کی نکال لی ہے probability given that conditional probability نکال لی ہے ایک وٹ کوئی اردرا وہ تو نہیں نکال لی ہے وہ تو نہیں نکال لی ہے basically کیا چیز four point four zero point four eight سر یہ basically uh skateboard کی probability ہے ٹھیک ہے خالی اے ہے skateboard کی probability ہے صحیح ایک منٹ یار ایک منٹ ڈیار میں اس کو دوبارہ سے بھی دیکھوں نا درہ ایک یہ جو ہے نا آپ کی جو ہے نا probability of a given b into probability of b is equal to probability of a intersection b ٹھیک ہے is equal to probability of b given a probability of a ٹھیک ہے اچھا اب آپ کے پاس probability of a آپ کے پاس موجود ہے اور یہ آپ کے پاس موجود ہے probability of b given a آپ نے کال لیں گے اس میں سے نکل آئی اچھا اب آپ نے probability اور سریعہ آپ خود سے basically solve کریں نا میں solve نہیں کر رہا میں چیز چیک کر رہا ہوں میں دیکھ رہا ہوں یہ آپ کے پاس جہا ہے یہ نکلی جب تو آپ یہ پھر بھی نہیں نکال سکتے یہ سے پھر بھی نہیں نکل سکتی یہ یا تو اس جو ہے law of total probability لگے گا اس پہ پھر آپ نکال سکتے نہیں وہ بھی نہیں لگ سکتا یہ یہ کیا کہتے ہیں probability of b given a ہی آپ نکال سکتے ہیں جتنی data اس نے دی ہوئی ہیں اس کے حساب سے اور اس نے پوچھا ہی یہی ہے ٹھیک ہے وہ جو probability of a given b ہے اس کے لیے آپ کو probability of b کی کہتے ہیں وہ سوال میں دی ہوئی نہیں ہے تو یہ آپ یہی نکال سکتے probability of having a bicycle given that he has a skateboard وہ اب کی point eight one two نکل آتی ہے جی سر صحیح یہ تیڑا کوششن ہے سر چھوڑا سارے سوال ہی تیڑے ہیں یا کوئی ایک سوال بھی سیدھا نہیں ہے یہ سوال جاتا ہے سر یہ آپ کے لیے تیڑے ہے سر میرے لیے سر بیپر میں اس طرح کا سوال آ گیا تو سر کیا ہوگا نہیں اس سے کوئی ایسا کچھ نہیں ہوتا وہ کیا کہتے ہیں بچہ پریشان ہو نا تو دیکھتا ہے مابا پریشان ہوئے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ پریشان ہے تو میں تو اور ہی زیادہ پریشان ہو جاتا ہوں انہوں والی بات نہیں ہے یہ ہو سکتا ہے آپ کے لیے نہ ہوئی تیڑے سوال اچھا آپ کے ایکسپیریئنس ایسا اچھا ابھی سوال نمبر نائن کیا کہتا ہے ان ایلیمنٹری سکول ایٹین پرسنٹ آف آل دا سوڈنٹس پلے فوٹبال and کرکٹ and 32 آف دا سوڈنٹس پلے فوٹبال ٹھیک ہے ایٹین پرسنٹ آف سوڈنٹس پلے فوٹبال and کرکٹ انٹرسیکشن آ جائے گی ابھی ایف اور سی سمجھنے دو ایونٹس ہیں آپ کے ایٹین ایلمنٹری سکول آف دا سوڈنٹس پلے فوٹبال what is the probability that the student who play football are also also plays cricket what is the probability or the student who plays football also plays cricket also plays cricket also plays cricket also plays cricket p c given f c तरी आप किदर लिख रहे हैं लिख नहीं रावी मैं छोच रहा हूं दमाह में लिख रहा हूं c given f c given f c c c given f अच्छा सभी है c given f यह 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 जो सवाल है ना what is the probability that a student who plays football given f also plays cricket also play sir यह यह दर लिखा है sir मैं सवाल पढ़ू sir यह एक मिलड़ एक मिलड़ एक मिलड़ एक मिलड़ also plays cricket what is the probability that a student who plays football what is the probability that a teenager who has bicycle also plays skateboard देखा ना यह सवाल ही उन्हें पिछला वाला गलत बनाया हुआ था यह सवाल अब यह वाला हो आपका हो जाएगा ना आराम से अब student who plays football given f ठीक है दूसरी सेड़ पर आप intersection के नीचे f लेखेंगे f आपको दिया हुआ भी है उपर और also plays cricket probability of cricket निकालना है अपने इसको साफ कर दें पूरा पहले पहले ना डेटा बनाना सीखें सारे process की डेटा बनाना सीखें डेटा यह इस तरह से बनती है कि आप events define करें event that student place football is equal to F event that student play cricket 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 Khan is equal to C probability of football जो है इसने कितनी दियो यह- modest पटिवा कि परसेंट प्ट में कट क Olst window फूट बोल तो यह 32 परसेंट यहां पर लिग लिग दें या कि एक यह आप इए पी ओफ ए श्लेद्ट का यह रिंट मैंटो साँख डोट दिए कि दैट कि टूदेंट प्ले कि फुटबॉल कि एंड बड़ा करके लिखें एंड क्रिकेट एप इंटरसेक्शन सी तो यह का प्रबाबिलिटी ओफ इंटरसेक्शन सी कितना है एटीन परटीन से एटीन अच्छा आप आगे वह आपसे पूछ रहा है के वह दिए प्लेटी फूटबॉल गिवन एफ हो गया न वह प्लेटी अव्टेश्ट फूटबॉल इस प्लेटी उस्टूट एट प्लेग गिवन आट गिवन दर गिवन दर फ्लेश् फूटबॉल यानि probability of C given F यह अपने मालूम करनी है probability of C given F जो होती है वो बराबर होती है probability of C intersection F divided by probability of F C सर यह क्या चीए C यह क्रिकेट वला है cricket पर फुटबॉल वला है फुटबॉल वला ना C given F is equal to यह point intersection वला हो जागा point 18 और football वला हो जागा point 32 सर यह आपने probability of F 0.32 लिखी है point 32 है point 32 P of F है probability of F है P of C के cricket की है वो आपको given नहीं है सवाल में वो फाइंड करनी है वो नहीं फाइंड करनी है आपने फाइंड करनी है cricket given football आपने conditional प्राबबिलिटी फाइंड करेबिलिटी और वो यह यह कितने लोग क्रिकेट खेलते हैं एक है कि एक चीज़ आपको पता है कि अपने देखा एक टेडियम में फुर्ट बाल खेल रहे हैं अब उसकी जो है वह फुर्ट बॉल खेलने वाला बंदा अब एक अब यह वी खेलता है के नहीं उसकी प्राविबिलिटी सी गिवन एफ है यह जो बंदा है यह किर्कट क्हेले के कितने चांसेज ने कितने चांसेज़ हैं कि एक चीज़ पूटबॉल को पहले टा है इस दो Gegen तो सर्थ सीवल्य नी किवण पी ऑफ सी अखाली नी किवन किवण कितने लोग कितने पर्षन चांसेज़ हैं कि एक रेंडम ली स्टूड़न पकड़ा आपने बंदा पकड़ा कि क्रिक्ट खेलता है कि अच्छा लेकिन सर्थी खाली सी तो जिए ना जीरो पॉइंट एटीन है वो क्रिकेट एंड फूटबॉल है फूटबॉल एंड लिक रोस्ट को एंड आता है वो जीरो पॉइंट ठीट्टू है जे तो यह अपने एटीन को दिटी से एटीन को न पॉइंट को त्री टू से डवाइड करना है देवाइड कर दो सिह भीजी जिर आइए जिरो पॉंट फाइव सिक्स टू फाइव आए थी जिरो पॉंट सिक्स पॉंट फाइव सिक्स ठी जिजिए यह का अंसर बनता है किदर सर एक मैं तस्वीर यह ले लिए थी मैंने ठीक है यह लिख लूँ सर जी जी आपका यह लाइन भी कटने वाली दस मिनट में सर जी बास मैं लिख ले कि कि आपक बासी है झाल झाल अच्छ जी यह डिलीट कर दूंगे शर एक मेंट सर्फस यह डेटा लिख ले तो खाली जी सर लिख ली अच्छ जी अभी अच्छ आगला सवाल आपका है युनाइट सेट्स वाला के युनाइट सेट्स फ्टी सिक्स परसेंट अफ आल दा चिल्रन गेट अलाउंस लोन कारे है ना लोन सर्फ स्विस्पित लोन तो नहीं अलाउंस कि है तो पैसे मिलते हैं अच्छ अच्छ वो जो सर दी वो बच्चा मेरे हाँ से जब पैलाइट से गरारा कुछ फ्टी सिरा हो जो गौर्फ्मेंट आँट दे उनका खर्चा उठाती ए अगर क्या हो जै बर्दा से आप आकसान के अंदर जाए को पूछ रही है आप यामे बच्चों को तो सर मेरे ज्यादा पता होगा सर्दी आप सीनियर ऐसा है ऐसी के बादे से मुझे बजपन से बात लोगों से सुनी है नहीं मैं यह बड़ी बात नहीं कि अपना अप पता है ना आपको भी नहीं मुझे यह बात नहीं पता थी कि यह वहां पर अलाउंस मिलते हैं कि अगर हो जाए वह पैरेंट्स वहात हो जाए बच्चे की सब्सक्राइब जासे पहता हूं सरी बाहत सुन लोग जा चिल्रन तो 정도 है इसे काम कृवाते हूंगे चिते होंगे सरे मुझे ओकसर कैनीदा की मुफ्स में देते है सर इसलिए तो सर क्रोना के दिनों में वबा आई इन अम्ैरिका वग्यरा में ज्यादातर लोगों को लाउंट दिय ते गया अभी इसलिए विजनेर मेरिका वगष्स कि नेश नेशनलिटी इसी विज़ा सर उनकी जो अपनी वर्ट वोस से ना सर वो गार बैटके राम सर अलाउंस लेते हैं तो इसलिए पक्स ता उनकी नैशनलिटी सर्व बहुत ते लोग आपके काम करें से ज्यादा क्यों कि अभून के राम से आलाउंस प्यूदर के लोगों अच्छा 56 of the children get allowance and 41 of the children get allowance and do household how household chores 51 percent of the children get an allowance and do household chores get an allowance and do household chores अब ये इंटर सेक्शन वाला बन रहा है इसका एक मिनट ये आपकी जो ए है ना प्रावबिलिटी ऑफ ए allowance के कितने लोगों को प्राउंस में क्या लिखा हुए ये अलाउंस लिकाव है इन युनाटिटी शेट 56 परसेंट ऑफ और चिलिंट गेट एन अलाउंस 56 परसेंट ठीक है तो पी हो गया ये वाला ठीक है अच्छा अगर वह क्या अधो है कि ये इन अलाउंस यह कितने बन जाता है 41% पॉइंट 41 जी सर आगे आप से पूछा उसने क्या है आगे सर पूछा दूसर उसने यह वाट इस बाइब देट आट चाइल ड़ाउस होल्ड चोर्स गिवन डैट ही अलाउंस ठीक है तो अलाउंस एक प्रड़िया यह डिस्टर्बंस हागी थी बीच में इसकी वज़ा से अचाही क्या कह रहा है कि प्राइब ड़ाउस होल्ड चोर्स हाउस होल्ड चोर्स वो कर रहा है गिवन डैट ही इस गिवन इन अलाउंस यह अपने मालूम करनी है ठीक है एच गिव एस जा सकते हैं यह जाएगा पॉइंट पॉर वन डिवाइड़ भाइप पॉइंट फाइव सिक्स इसने क्या गिवन है यह जाफ्ञा हाँ वाला गिवन है और हाउस होल्ड चोर इंड अलाउंस दोनों का जैना फॉइंट फॉर वन पर्शेंट है और जब आपसको डिवाइड that he does household chores given that he gets allowance یعنی slash a given that a am allowance को कह रहे हैं और है आपने एक लिखा वे ना चोर्स करने को है रहे हैं आपस आपकी लाइन कटने वाली इसका अंसर जल्दी से निकाल के बता दे मुझे पॉइंट फॉर वन डिवाइड वाइड पॉइंट फाइफ सिक्स डिवाइड कर दू जी चोटा नंबर सर्मेचा उपर लिखती है ने डिवाइड करने के लिए बड़ा नंबर नीचे जो नहीं नहीं जो भी बड़ा नंबर नीचे नहीं मतलब यह है कि आपका छोटा ही पॉइंट सेवन थरी टू यह अंसर आ रहा है इसका ठीक है इसका मतलब यह है कि किसी एक ऐसे बच्चे को गर आप पिक करें और यह आपको पता हो किसको अलाउंस बिल रहा है तो उसके घर के काम करने के चांसे जाएं वह सेवन्टी थ्री परसंट होंगे इस प्रॉबिलिटी का मतलब यह बनता है आप एक रैंडम ली बच्चा अमेरिका में प्रिक करें इसा जिसको अलाउंस मिल रहा है अब कितने परसंट चांसे हैं कि घर के काम भी करता होगा वह सेवन्टी थ्री परसंट चांसे यहां पर यहां पर यह एंड करते हैं तो आपन के लावा ना आपने क्या करना है कि पर्मिंटेशन और कॉमिनेशन वह सारी जितनी हमने एक्टिविटीज कि यह और यह जो एक्सेसाइज आपकी है ना सवाल नंबर दस तक यह मुझे पहले तो आप मुझे सवाल वन से टैन वाले जमा कराना पॉल नंबर वन फाइल जो च चेक करवें और नंबर टू फाइल जो आप भेज़ेंगे ना वह पिछली एक्टिविटीज जो है ना प्रॉबिलिटी वाली तीन एक्टिविटीज वह एक सिंगल फाइल बनाके भेज़ लें सर नी वह तो आपको कुछ चीज़े मैंने सेंड की भी जी सर चले मैं दोबार पर Quelle त reserves. कोई नरा. आपने कहा था कि प्रॉबिलिटी आप नहीं की वह झाए हुए तो मेरे से कभी सरी चेक नहीं कर वहाई है तो वह झारू जो मिसिंग है ना उसमेंसे वह झारू कैसати को जो मिसिंग है ना मैं पहले चेक नहीं करता चाहिए यारा किस तरह की बार नहीं आप पेपर चेल सब्सक्राइब करने पर मेरा फोकस तो है लेकिन मैं यह कह रहा था चले आप अभी इस वाली एक्सेस के दस सवाल भेजें यह तो मैं लाज़मन चेक करूँ चीजें पाहिला अबने कर दी आपने कि मैं कर नहीं सक्क्राइब कर चेक कि वह बासर आखरी दिन पर है कि है सर मैं बासर अच्छाँ यह दस सवाल पहले चेक कर वहाएं फिर पेपर फिर पिछली जो की आपने नहीं सेंड की न वो इस तरह से तर्कीब बना रहें ठीक है जी चले जी अलाफ